हां ख़े तो किसे नमस्कार आप लोग देख रहें यूपी एक्प्रेस न्यूच चैनल आइए यूपी एक्प्रेस अचैनल Bus we do 15 principle आपको बानदा जनपद जो बंद के बुंदेल खंड में जो बानदा जनपद आता है बानदा जनपद के लास्ट में जहां से आपका एंप्य बारडर सुरू होता है वहाँ पे लेके चलता हूं और वहाँ की जो के पोजीशन और किसान किस तरह से यहां पर रहता है कैसे गुजर बसर करता है वह आपको दिखाने कोसिस करता हूं आप लोग देख रहे हैं यह बादा जनपत के एकदम लाश पर हम लोग खड़े यह बाना जनपत के अंतरगत आता है और यहां से ठीक लाश यह बाना जनपत के यूपी और एंपी बार्डर के एकदम करीब खड़े हुए हैं यही है आपका यहां सुरू होता है यहां सपना जिला लागू हो जाता है और यहां की आप लोग भगोली किस्ति देख रहे हैं यह पूरा वंच्छेत्र है ठीलों से फीला उचा नीचा ऐसी स्थित में यहां पे कैसे किसान गुजर बसर करता है कैसे किसान ही करता है किस तरह से अपने परिवार का रख रखाओं करता है कैसे परिवार का भरण पोसंड करता है वह जीरो ग्राउंड पे लेके मैं आपको चलता हूं और दिखाने कोसित करता के बाद से यहाँ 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 परिवार का कैसे रहता है कैसे को दिखाने की बताने कोछिस करता हूं आप देख रहे हैं यहां पे यह जोटाकी किनारे च آپस क्या नाम है आपका बॉरे लाल जी तो यह चाय की दूकाण आपकी है अच्छा अच्छा कितना कमा लेते हैं परिवार में कितने सदस्ट होता है अच्छा सरकार की तरब से कुछ बेवस्था किसानों के लिए महीने मिलता कभी मिलता कभी मिलता मढ़ी सब्सकु आप लोग देख रहे हैं यह बुंदेल खंड जन्पत बांदा कि अंतरगत आने वाला यूपी एंपी का बाड़र है जहां से यूपी सतम होता है और चालू होता है वहाद एक छोटी सी गुंटी है यह भी एक किसान है इसे हमने जानकारी ली तो इनका कहना है कि तरब से अभी आप लोग देख रहे हैं यहां पर यह पहाड़ी टाइप में करते हैं आप लोग करते हैं आप लोग देख पा रहे हैं कि बराबर चलने में यहां पर देखा जाए तो अब वस्ता होगी और उसके बावजूद भी ऐसे पीलों में ऐसे उबर खाबड जगह पर यहां पर किसान किसी तरह से अपना क्षेटी करसिकार जो भी करता है उसी स पर किसान हमारा जिसनको घ्रगंग में और करते हैं कि में दूंने इ Sesame exists भी आधना किसी तरह से बार पॉसण करते हैं क्या उनके पास रथाएं क्या नहीं है आप लोग देख रहें है चारों तरह तील नजार आ быть, उसलिथ अपर समय दिश्र बचएक है, कहीए तीला है उसी मजबूरी करता है मजबूरी बराबर मिलती है तो चार दिन नहीं मिलती है सरकार की तरफ से तो रासंग भी मिलता है कोटे में आता है कालोनी बगेरा सोचाले बगेरा कुछ नहीं मिला है तो कैसे परिवार का भरण कोसर करते हैं मजबूरी में कर रहा है के मजबूरी में करता है देरा तो जड़को बुंदेलखनड में है तų चुप घेरा मतलब मतलब कर जो गरीब किसान है वो अपना यह को परिवार का वहां पर करता है उस से भरासंट करता है उसको बुंदेल खंड की भासा में डेरा बोलते हैं यह बच्चों के कपड़ें देख रहे हैं आप लोग इस तरह से यहां पर कपड़ों की भुलानी की ब्यस्ता होती है और आप लोग यह भी देख रहे हैं यह चारों तरफ से खुला हुआ है यह तोटाल एकदम मैदानी भाग है सब्सक्राइब की जानलेवा ठंड होने के बवजूद बह deine सान है यहां पर देखिए किस सैंट की दिच्टर है इनकी ऩिश्ता अप लोग आंगलन करिए कि इस तोरे की भेंकर जान लेवा करना कीसे अपना बसेरा करते हो तो आहें इस डेरा के जो किया साब स्टाथां किसार dalla पर प्रधान रह चुके हैं जा अच्छा किस्वर स्टाला में थे गराम पंचाइज से टाव्ड करेंगे तो आप यह आपका ही परिवार है पूरा परिवार इस तरह से जैसे पूर प्रधान जी यहां पे भीशर जंगल है और यह आपके यूपी और एंपी कर ठीक बार्डर है जहां पे आप लोग यहां पे बसे हुए हैं कुछी कदम पे यहां से सतना बाडर शुरू होता है तो आप किसानी करते हैं तो यहां पर किसानी यहां समतल जमीन दिख नहीं रही कैसे करते हैं अब क्या मजबूरी भूंखन जब भूंख की सदार में होता है तो किसी प्रकार से भरन पोशन तो करना ही पड़ेगा यह सरकार को चाहिए यहां की जमीन समतल करा दे यहां की चकबंदी कभी हुई नहीं है जो बड़े लोग हैं वह अपनी जमीन को सब गरीब लोग जो ले भी लिया बना भी लिया उनके साथ भी वही दसा होती है जर्शकू आपका कहना है कि सरकार को चाहिए कि यहां पर उबर खाबर जमीन है इसका समतली करण होना चाहिए जिस से किसान को तो बहुत यहां पुंदी किसान कर आयां के सरकार की तरफ से काफी कावर्याइर की कश़ान को मिले कर्म चाहिए कृए कि कार करता यह को भर नहीं को घर ईता है रियुग का नहीं पूझताा है आख यहां घरिब आलब कि दसको आप लोग का कहना है कि सरकार के जो करीबी लोग होते हैं उन्हीं को पूरा नहीं पड़ता है तो हम गरीद जंता के पास कहाएगा यह पाठा छेत्र है बार्डर है बार्डर पे लोग बसे हुए हैं और किसी तरह से अपना गुजर बसर यहां पे कर रहा है आपको का में मिला आप लोग सुनने हैं कि समय पूर प्रधान भी रह चुके हैं कि मिलना तो दूर यहां पे सुचना तक नहीं मिलती है और ऊपर से जो भी सरकार गरीब लोगों को देती है वो उनके खास लोगों तजी सीमित रह जाती है तो कैसे आप बुज़र करते हैं आपका कहना है मजबूरी का नाव महात्मा गांदी किसी ने किसी तरह से हुआ कि बायस्ति हैं हमको अपने परिवाय का भरापोसर्ण तो करना है वाला भी लग जाता है देखिये । जमीन है अब सरकार है जैसा रखेगी वह इसे रहेंगे तो यहां पे फसल आप लोग कैसे सुरक्षित रखते हैं अब मिनस्कर करके अब कैसी सुरक्षित करें रात में देखिए तो रात में यह अन्ना प्रिखा के जानवर हैं दिन में है तो बंदर है तो अब देखिए दर्स को आप लोग सुनने हैं यह किसी समय पर प्रधान भी रेचिकों हैं पंचाइट से और उसके बाद भी इनकी कैस्तित हैं आप लोग देख रहे हैं आपका कहना है कि जो भी उबर खाबर जमीन है उसके क्रिशिकार करते हैं पानी की कोई बेस्ता नहीं है पाठा जैसा च्छेत रहे हुए और उसके बाद भी रात में जानौरों से अपनी फसल को बचाने कोशिद करते हैं दिन में बंद्रों से फसल बचानी कोशिद करते हैं आपका कहना है जैसे भी इंप पर्वार के साथ रहती हैं इतनी भेंकर ठंड पड़े रही है जो घरों में लोग रहते हैं हम लोग रहते हैं वहाँ इतना विश्टा रुस्टा अरी व्यश्टा होने बाद भी ठंड का ऐसास कम नहीं होता है इसको आप लोग सुनने हैं इनका कहना है कि पूरे परिवार सहीद बारों महिने हम ऐसे जंगल में यह जो डेरा इस तरह का इसको बना कि यहां पे पूरे परिवार को रखते हैं और अभी ठंड का जिकर किया तो उनका कहना है कि जब तक ठंड बरदास्थ होती होती वरना उसके बाद लकड़ी में आग जलाके आग से सारे हम लोग रात बुजारते हैं ये वंदेल खंड का जीता जाकता विकास है जो आप लोग देख रहे हैं जीटल जमानवल्स और exempel्स भानश से ऊपलो播द's कोषिस की आप लोगों को दिखाया मैदानी भाग है यहां पे कोई यह बच्चा तो बच्चों को आप लोग पढ़ाते राते नहीं है कि पांच बच्चेहिन के खाने की पढ़ाने की बिएस्था करें तो आप लोग देख रहे हैं यह डिश्टियल जमाने का दौर है जिस दौर में बुंदेल खंड की यह भी कड़ी है यह एक समाज का हिस्सा है हमारे आपके और यह समाज जो है जिस पॉजिशन में था उसी पोजिशन में आज भी है यह आपका बांदा जन्पत के जेश्ट बार्डर में जहां से MP शुरू होता है बांदा जन्पत का एरिया खतम होता है उसी जगें पे हम लोगों ने आकर और आप लोगों को यहां पे दिखाया कि बुंदेल खंड का विकास क्या है सरकारे हैं वह गरीबों के लिए किसानों के लिए काथी कुछ करने की कोशिश करते हैं बाते भी होती है लेकिन जीरो पॉइंट पे हकीकत यह है अभी आप लोगों ने देखा कि यह पूर प्रधान है किसी स तक नहीं मिलता है पांच पांच बच्चे आप लोग ने सुना है इनका कहना है कि पांच पांच बच्चे आप लोगने देखा यह पोजीशन है और मैं अपने कैमरा में के नाम से जाना जाता है और यहां तरह कि यह जो धलान है आपको दिखाना चाहूंगा यह जो धलान अप लोग देख रहे हैं जहां से उतरना मुश्किल है उसके बावजूद भी ऐसी जगह पे इन्होंने यह तमाटर लगा के रखे हुए यह आप लोग जमीन देख रहे हैं जहां से चढ़ना उतरना मुश्फिल है उसके बावजूद भी इस जमीन पे इन किसानों ने टमाटन लगाने की कोशिश की हैं और आप लोग देख रहे हैं कितनी मेहनत ऐसी जमीन पे चलना उतरना बैठना मुश्किल है उस जगहे पे इन्होंने ये श्यमाटर लगाए हुए सिर्फ इस उमीद से इससे चार पैसा अर्जित होगा जो हम अपने बच्चों के लिए बरल पोशन की ब्युस्ता करेंगे ये जमीन आप लोग देख रहे हैं तीला टूली इसी पे सर बुंदेलखन का जो विकास है उसको गीरो। ग्राउंड पे लाकर दिखाने की यहीं है आप का बुंदेल का जो भिकास है जो जीरो ग्राउंड पे है वह आप लोगों ने देखा तो इनका कहना है कि इस साइड में हम लोग रहते हैं इस साइड में जो गाए बक्रियां बगेरा है वो रात में यहां पे उनका वसेरा होता है तो दर्सको यूपी के बुंदेल खंट जनपत बांदा के लाश्ट कारनर में बार्डर में जहां से आपका एंपी सुरू होता है वहां पे लेकर आकर मैंने आप लोगों को किसानों की जो एक अंदर की दर्द भरी जो जीवन की एक कड़ी है उसको दिखाने की उजागर करने कोशिस की एक तरफ डिश्टल जमाना है तरफ विकास हो भी रहा है लेकिन वो विकास की रप्तार क्या है व मैंने आपको दिखाई इन लोगों का कहना है कि सरकार जो बेवस्था करती है गरीबों के लिए किसानों के लिए करती है लेकिन हम तक नहीं पहुंच पाती आखिर इसका जुम्मेदार कौन है ये गरीब किसान कल भी इस्वर के सहारे थे आज भी इस्वर के सहारे है गरीब किसानों की ये जो दुर्दसा है ये जो परिशानी है ये क्यूं है इसका जुम्मेदार कौन है ये सारी बातें गर में है तो मैंने आप लोगों को जीरो ग्राउंड पे ले जाकर गुंदेल खंड के किसानों की समस्या को उठाने और दिखाने की कोशिश की तो यूपी को लाइक कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूले थैंक यूँ